अस्सलाम वालेकुम my dear student, हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं chapter 4 The pride of Pakistan की। आज हम उसमें करेंगे helping verbs. Helping verbs help the main verbs in doing their job. Helping verbs जो हैं वो, अ, मेन वर्ब की मदद करते हैं। जैसे ये, अ, एक सेंटेंस है, we should help our parents, तो इसमें हेल्प जो है वो मेन वर्ब है और शुड जो है वो हेल्पिंग वर्ब है। हमें अपने माँ-बाप की मदद करनी चाहिए। Helping verbs also known as auxiliary verb. Helping verbs को ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं। Support the main verb to express the time, voice and mood of the sentence. ये मेन वर्ब जो है, एक्शन वर्ड जो है, उसकी मदद करते हैं और सेंटेंस का, अ, वक्त, उसकी आवाज़ और उसके मूड को, अ, एक्सप्लेन करने में मदद मिलती है। Primary auxiliary verbs, be, do और हैव जो हैं, ये तीन प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं। बी जैसे is, am, are, was, were, is being, am being, are being, was being, were being, has been, have been, had been. तो बी जो है उससे आगे हम, अ, जब is, am, are, was, were लगाते हैं तो हम I N G स-, साथ लगाते हैं। फिर है डू, डू के आगे तीन है, डू, डज और डिड, और हैव के हैज, हैव और हैड। अब आप देखें ये एग्जाम्पल्स हैं आपके सामने। Ali is climbing the tree. Ali जो है वो नाउन है, क्लाइंबिंग कहते हैं दरख्त पे चढ़ने को। Ali is climbing the tree, Ali दरख्त के ऊपर चढ़ रहा है। तो इसमें इज जो है वो हेल्पिंग वर्ब है और मेन वर्ब क्लाइंबिंग है कि जो आपको ऊपर चढ़ने का बता रहा है। इसी तरह ये है soldiers are fighting bravely. Soldiers सिपाहियों को कहते हैं, फाइटिंग लड़ाई कर रहे हैं, ब्रेवली बहादुरी से। तो इसमें कौन सा है? Are is a helping verb और फाइटिंग जो है वो मेन वर्ब है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास, the boys did not finish their work. लड़कों ने अपना काम ख़त्म नहीं किया। तो इसमें हम देखते हैं कि डिड जो है वो हेल्पिंग वर्ब है और फिनिश जो है वो मेन वर्ब है। काम ख़त्म करने को कहते हैं, कंप्लीट करने को फिनिश। नेक्स्ट एग्जाम्पल है I am reading a book. तो इसमें रीडिंग जो है वो मेन वर्ब है और एम जो है वो हेल्पिंग वर्ब है।
तो माय डियर स्टूडेंट्स, में पढ़ना एक अच्छी आदत है। किताब पढ़ने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जिनमें से कुछ ये हैं। इम्प्रूव्स ब्रेन फंक्शन, इससे दिमाग की सलाहियत बढ़ती है। इंक्रीज नॉलेज, इससे इल्म हासिल करते हैं आप और घर बैठे मुल्क मुल्क की और जगह जगह की सैर करते हैं। एनहेंस वोकेबलरी, आपका ज़ख़ीरा अल्फाज बढ़ता है और आपकी लैंग्वेज स्किल बेहतर होती है। शार्पन्स द मेमोरी, आपकी जो याद करने की सलाहियत है वो बढ़ती है। थ्योरी ऑफ माइंड, आपका माइंड रिलैक्स होता है, दिमाग आपका जहन पॉजिटिव मुस्बत चीज़ें सोचता है। और मैं आपको एक बहुत अहम बात बताऊं, सबसे जो अहम किताब है वो है कुरान मजीद, जो आपकी ज़िंदगी को तब्दील कर देगी, आपको एक कामयाब इंसान बना देगी। तो आप Urdu पढ़ना सीख चुके हैं तो रोज़ कुरान का थोड़ा सा सेक्शन जो है वो कम अज़ कम तीन आयात Urdu तर्जमे के साथ पढ़ें। ये है Tashif's uncle had told us different stories about Pakistani soldiers. Tashif के अंकल ने हमें मुख्तलिफ कहानियाँ पाकिस्तानी सोल्जर्स के बारे में सुनाई थीं। हैड पास्ट टेंस के लिए यूज़ होता है। टोल्ड बताना, तो इसमें हैड जो है वो हेल्पिंग वर्ब है और टोल्ड मेन वर्ब है। She has bought a new dress. अब देखें कि बॉट खरीदने को कहते हैं। शी हैज, हैज जो है वो हेल्पिंग वर्ब है और बॉट मेन वर्ब है। Use the given helping verbs in your own sentences. ये जो सेंटेंसेस अभी हमने पढ़े ये तो आपकी बुक में दिए गए हैं। अब हमें is, are, am, has, have, had, do, did जो है हेल्पिंग वर्ब्स, इनको इस्तेमाल करते हुए नए सेंटेंसेस बनाने हैं। He is playing football. तो अब देखें कि इज इज हेल्पिंग वर्ब और प्लेइंग जो है वो मेन वर्ब है। तो आपको भी कोई ना कोई गेम खेलनी चाहिए क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। He is playing football. They are going for a walk. अब इसमें देखें कि आर हेल्पिंग वर्ब है और गोइंग जाना, फॉर अ वॉक जो है वो मेन वर्ब है गोइंग। नेक्स्ट है I am reading a book. मैं एक किताब पढ़ रहा हूँ, तो इसमें एम इज हेल्पिंग वर्ब और reading is a main verb. Next example, who has travelled to Lahore. किसने लाहौर का सफ़र किया, तो इसमें has is a helping verb और ट्रेवल सफ़र करना मेन वर्ब है।
I have grown tomatoes before, मैंने इससे पहले भी टमाटर उगाए हैं। तो इसमें हैव इज Helping verb और ग्रोन जो है उगाना, ये मेन वर्ब है। He had asked if he could take that blanket. Blanket कंबल को कहते हैं, आस्क्ड पूछना, तो इसमें हैड जो है वो Helping verb है और आस्क्ड जो है वो मेन वर्ब है। I do love a good comedy, मुझे अच्छी कॉमेडी पसंद है। कॉमेडी कहते हैं हंसने वाली मज़ाहिया फिल्म को। तो इसमें डू जो है Helping verb है और लव जो है मेन वर्ब है। Who did solve the puzzle, किसने पजल को हल किया। तो इसमें डिड जो है वो Helping verb है और मेन वर्ब है सॉल्व, हल करना। तो हमें भी जो ज़िंदगी में हमारी मुश्किलात आती हैं हमें उनका हल सोचना चाहिए। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।